सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना। हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का बहुत ही स्वागत है। आज हम एक बहुत ही बेहतरीन और सस्ती दस्त की दवा के बारे में इस बात करेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें। और आज का जो लाइक का टारगेट है ढाई सौ, यानी कि 250 लाइक ज़रूर करवा दें इस वीडियो को, ताकि मेरा जो कॉन्फिडेंट है इसी तरह से बरकरार रहे और रोज़ाना मैं आप लोगों के लिए अच्छी से अच्छी वीडियो लाता रहूं और ताकि आप लोग अपनी सेहत को सुधार सकें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। जैसे कि आज जो मैं जिस प्रोडक्ट का रिव्यू करने वाला हूं वो Oflomac-M Forte है, जो कि काफ़ी फेमस ड्रग है और डॉक्टर लोग भी इस कंपनी, इस ड्रग पे काफ़ी ट्रस्ट करते हैं। और बात करें कि ये कितने एमएल के पैक में आता है, तो देखिए ये 30 एमएल के पैक में आता है। प्लास्टिक की बॉटल होती है, ना टूटने का डर ना फूटने का डर। कंपनी की बात करें तो देखिए ये मैकलियार्ड्स फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड कंपनी द्वारा बनता है, बनाया जाता है। मैकलियार्ड कंपनी काफ़ी अच्छी कंपनी है और ये 30 एमएल का बॉटल आपको मात्र तीस रुपये में पड़ जाता है। यानी कि अदर कंपनी से देखा जाए, अदर जो दस्त की दवा आती है उनसे काफ़ी सस्ता है और ये काफ़ी पुराना ब्रांड है मैकलियार्ड्स, मैकलियार्ड्स का। तो चलिए इसके अब यूज़ के बारे में जानते हैं विस्तार से। देखिए ये जो Oflomac-M Forte Suspension है ये ख़ास तौर से बच्चों की दस्त की बेहतरीन दवा है। यानी कि अगर आपके बच्चे को दस्त जो दिन भर में पाँच बार, छः बार या आठ बार या दस बार लैटरिन हो रहा है तो उन कंडीशन में आप ज़रूर एक बार Oflomac-M Forte को इस्तेमाल करें। इसके लेने से बच्चों का जो दस्त का शेड्यूल होता है एक से दो बार हो जाता है। नॉर्मली बच्चे लैटरिन करने लगते हैं। या जिन बच्चों को बिल्कुल पतली पानी की तरह दस्त होता है उसे भी कंट्रोल करने में मदद करता है। या जिन बच्चों को पेचिश की शिकायत है, जैसे कि खूनी पेचिश या फिर सफ़ेद पेचिश, उन कंडीशन में भी Oflomac-M Forte को हम दे सकते हैं। या बच्चों के दांत में कोई इन्फेक्शन हो जाए, जैसे कि मसूड़ों में सूजन या मसूड़ों से खून आना या मसूड़ों में दर्द, तो उन कंडीशन में भी Oflomac-M Forte को हम दे सकते हैं। या फिर बच्चों के अगर यूरिन इन्फेक्शन हो जा रहा है, यानी कि मूत्र संक्रमण हो जा रहा है, उन कंडीशन में भी Oflomac-M Forte का रिजल्ट एक्सलेंट है। या फिर बच्चों को एंटी डायरियल की शिकायत हो जाए, यानी कि कभी जैसे कि गर्मी का मौसम चलता है, जो कि बच्चे गर्मी का मौसम को सहन नहीं कर पाते और उन्हें एंटी डायरियल इन्फेक्शन हो जाता है। या फिर मान लीजिए कि ज़्यादा ठंड पड़ती है, उन कंडी उस वक्त भी देखा जाता है देखा जाता है कि बच्चों को एंटी डायरियल इन्फेक्शन हो जाता है। एंटी डायरियल इन्फेक्शन में बच्चों को दस्त जो है काफ़ी ज़्यादा होती है और बच्चे काफ़ी परेशान हो जाते हैं, काफ़ी चिड़चिड़े हो जाते हैं और बच्चों की जो बॉडी का जो पानी होता है बिल्कुल कम हो जाता है और हमें ड्रिप वगैरह चढ़ाना पड़ता है। तो इन कंडीश उन कंडीशन में अगर एंटी डायरियल इन्फेक्शन होता है तो आप Oflomac-M Forte Suspension को दे सकते हैं। यहीं इसके कंपोजिशन पे नज़र डालें तो देखिए इसमें ओफ्लैक्सासिन 100 mg डाला गया है और साथ में दूसरा जो साल्ट है मेट्रोनिडाजोल इसमें 200 mg डाला गया है, क्योंकि ये Oflomac-M फोर्ट है। इसका आप एक और वेरिएंट ले सकते हैं जो कि Oflomac एम प्लेन के नाम से आता है। फोर्ट में इसमें डबल स्ट्रेंज हो जा रहा है, यानी कि उसमें 50 रहेगा तो इसमें 100 हो गया और उसमें 100 है तो 200 हो गया, यानी कि फोर्ट में दुगुना साल्ट इसका हो जा रहा है। या फिर मान लीजिए कि बच्चों के पेट में कोई इन्फेक्शन हो जाए, जैसे कि बच्चे उल्टा सीधा खाते हैं या फिर और किसी कारणवश बच्चों के पेट में इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से उनके पेट में सूजन वगैरह या पेट में दर्द वगैरह की भी समस्या होती है, तो उन कंडीशन में भी Oflomac-M फोर्ट को दिया जा सकता है। एक मज़े की बात आपको हम बताएं, देखिए ये एक एंटीबायोटिक होता है जो कि एंटीबैक्टीरियल इन्फेक्शन को दूर करने में काम आता है। अगर मान लीजिए कि बच्चों को दस्त वगैरह हो, साथ में उसके दस्त के साथ फीवर भी बना रहता है, तो उन कंडीशन में अगर Oflomac-M फोर्ट के साथ हम फीवर की दवा दे दें तो अदर एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं पड़ती, यानी कि जैसे कि सिपोडॉक्सिम वगैरह ड्राई जो सस्पेंशन आता है उन्हें देने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि ये एंटीबायोटिक है, ये फीवर वगैरह में भी काम करता है। लेकिन इसका ख़ास जो रोल है एंटी डायरियल इन्फेक्शन को दूर करने में, यानी कि दस्त से छुटकारा दिलाने में काफ़ी मदद करता है। फिर स्किन से संबंधित अगर आ, कोई प्रॉब्लम हो उन कंडीशन में भी इसे हम दे सकते हैं। फिर मान लीजिए कि फिर मान लीजिए कि बच्चों को कभी-कभी देखा गया है, जैसे मैंने बताया कि ये यूरिन इन्फेक्शन में भी काम करता है। बहुत से बच्चों को जब यूरिन इन्फेक्शन होता है तो उनका जो पेशाब है बिल्कुल दूधिया रंग का होने लगता है और गाढ़ा गाढ़ा होता है, जो कि हम देखकर काफ़ी डर जाते हैं। तो ये सब होता है यूरिन इन्फेक्शन की वजह से। या कुछ बच्चों का पेशाब जो है बिल्कुल रेड कलर का होने लगता है, वो भी यूरिन इन्फेक्शन की वजह से ही होता है। और बच्चों के जो पेशाब के रास्ते पे खुजली वगैरह भी होता रहता है और बच्चे थोड़े थोड़े पेशाब बार बार करते हैं और साथ में जब पेशाब वो करते हैं तो काफ़ी रोते भी हैं। तो ये उन तरह के यूरिन इन्फेक्शन को भी दूर करने में काफ़ी मदद करता है। अब चलिए जान लेते हैं जल्दी से इसके डोज़ के बारे में। देखिए इसका जो डोज़ है और अगर मान लीजिए कि टेन टेन के जी का बच्चा है तो उसे हम फाइव एम एल दिन भर में तीन बार दे सकते हैं। यहीं बात करें इसके टेस्ट की तो टेस्ट इसका लाजवाब है। यहीं जो अदर एंटी डायरियल जो सिरप आते हैं, जिसमें ओफ्लॉक्सासिन और ऑर्निडाजोल जो इसमें साल्ट रहता है, उससे वो उन तरह के फार्मूले वाले जो सस्पेंशन आते हैं उनका टेस्ट काफ़ी ख़राब होता है। लेकिन इस Oflomac M फोर्ट को बच्चे इजीली पी लेते हैं क्योंकि क्योंकि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा होता है। यहीं बात करें इसके Side Effect की तो इसका Side Effect खास नहीं है, बट कभी-कभी इसके देने से बच्चों को एलर्जी की शिकायत होना, लाल लाल चकत्ते उभर आना या स्किन पे सूजन वगैरह की शिकायत होना, तो इस तरह के कॉमन Side Effect होते हैं जो कि सभी बच्चों को नहीं होता।